Dear Students, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuhu भेरे बच्चों, आज हम अपना लेसन फिर से स्टार्ट कर रहे हैं सेंट आप्दा गटर जिसका हमने आदा सा पोर्शन कल पड़ा है एंगनस एराइवड इन कॉलकटा इन 1929 and was sent by her order to Darjeeling in West Bengal to bring her novitiate ये जो थी Mother Teresa जो थी जिसका ना जो एंगनस थी ये कॉलकटा आई 1929 में किसलिए आई वो अपना जो अधोरा काम था उसको पोरा करने के लिए वो जिस काम के लिए अपनी जिंदगी वाकफ करना चाहती थी उस काम को आगे ले जाने के लिए the period of study and prayers which every nun must undergo before she finally becomes a nun at the honour वो period, the study of period वो अपना जो पड़ाई का काम उसका चल रहा था कोंसी पड़ाई वो कर रही थी? वो पड़ाई कर रही थी? सोफी की पड़ाई गरीबूं को कैसे पाला जाता है गरीबूं के साथ कैसा रहा जाता है? गरीबों को कैसे, गरीबों की कैसे मदद की जाती है वो यही सब कुछ, वो सोफी संथ पर रही थी अपार्ट फरम प्रेयर, शी सिपेंड हर टाइम हेर इन लर्निंग हिंदी एंड बिंगाली वो यह जो काम कर रही थी, उसने जितना भी टाइम से पैंड किया कॉल्काटा में इस टाइम इसने हिंदी भी सीखी और बिंगाली लंगलेश भी सीखी उसने यह जबान इसलिए सीखी ताकि वो उन लोगों से बात कर से सके जिन लोगों की वो खितमत करना चाहती थी जिसमें वो काम करना चाहती थी तब ही ये मुम्किन हो पाया जब उसने वो जबान पहले सीखी पहले वो दारजलिंग में रही और बाज में कॉलकाता चली गई उसने सोफी के तोर पर 1937 में अपना आखरी काम कर लिया या अपनी आखरी कसम ले ली and assume of the name Teresa because that was the name of the patron sent up उसने 1937 में अपना समझो ये जो उसने नाम एक्तियार किया ये Teresa का नाम उसने एक्तियार किया उसने 1937 में कसम खाई और Teresa का नाम उसने एक्तियार किया while teaching the Indian girl students from affluent background जिस दोरान वो हिंदुस्तान की लड़कियों को पड़ा रही थी उन लड़कियों को जिनका बैग्राउड बहुत ही गरीब था and sent married school Kolkata sister Teresa as she was now called could not keep her eyes away from the desperately poor and homeless who lived on the streets of the city एक दिन mother Teresa जो थी वो अपने आपको गरीब लोगों से homeless लोगों से जिनके पास गार नहीं था जो जो जोंपड़ियों में रहती थे जो सालम मज़ रहती थे जो पट्रियों पर रहती थे उनसे अपने आपको दोर नहीं रख सकती थी the condition in which they exist is where applaugically hygienic the fillet and sitting wire the condition in which they exist is where applaugically hygienic mother Teresa को ये लगा कि गरीब लोग जहां रह रहे हैं वहाँ unhygienic रहन से हैं unhygienic खाना पीना है इन गरीबों को तब ही इनकी हालत इतनी बुरी है the fillet and sitting यह extreme dirt है यहाँ बहुत ज्यादा बदबू है where no stink and it was no wonder that they suffered from all kinds of disease mother Teresa को लगा यहाँ जो extreme dirt है यहाँ जो extreme गंदी बदबू है इस वज़े से ही यह लोग ज्यादा बीमार हो रहे हैं sister Teresa could see that the hospitals and other severe amenities were structured to the limit in the streaming metaphors जब mother Teresa को लगा कि इन लोगों की हालात इतनी बुरी है तब ही इनको किसी जगा किसी अच्छी जगा या किसी अच्छी खॉस्पिटल में जगा नहीं मिलती है इलाज करने के लिए so that would sometimes carry the worst cases of the citrates हर सिलफ इसलिए वो इनहीं के बीच आके रहने लगी और जिनकी खालत बहुत ज़्यादा खराब होती थी worst cases इनकी ये देखवाल खुदी करती थी clean them and clean them up and look after them till they recovered or died वो तब तक उनकी खिदमत करती थी उनको साफ करती थी उनको नहाती थी जब तक न वो ठीक होते थे या जब तक न वो मर जाते थे she could not bear to see anyone die without the dignity that every death deserves वो तब तक वो she could not bear वो ये नहीं देख सकती थी कि कोई इनसान बगेर किये हुए मर रहा है या कोई इनसान बेमोद मर रहा है ये mother Teresa देख नहीं सकती थी Monday in 1946 एक दिन 1946 में when she was traveling in a train from Calcutta to Darjeeling एक बार जब वो 1946 में Calcutta से Darjeeling जा रही थी she again heard a voice उसको वो आवाज फिर से सुनाई दी जो आवाज उसने एक बार पहाड़ों पर जाते हुए सुनी थी like the one she had heard before जो आवाज उसने पहले भी सुनी थी telling her that now she must leave the convent and help the poor उसको यह आवाज आई कि आप इन सुकूनों से या इन मिशिनरी से निकल जाओ और गरीबों की मदद के लिए आगे आजाओ by living with them जिन लोगों के साथ जिन गरीब लोगों के साथ आप रह रही हो आप इन ही के साथ रहो she felt that it was an order which she could not disobey उसको यह लगा यह वो order है यह वो आवाज है जिस आवाज को जिस आवाज के खिलाफ को नहीं जा सकती थी and to quite her words to fail would be to break faith this was the final turning point that gave birth to the Mother Teresa we all know about यही वो वकत था यही वो जगा थी जिस जगा Mother Teresa को सारे लोग जानने लगे thanks